हम लोग Sail के चार्ट के ऊपर आ चुके हैं। मैं आपको क्यों बताया था OFS में अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि मैं बता दिया था ये नीचे की तरफ एक पैटर्न बनाकर नीचे की तरफ जा रहा है और भी नीचे ये जा सकता है। ये जब नीचे चला जाएगा तब हम लोग खरीदने के बारे में सोचेंगे, OFS में अप्लाई नहीं करना है। जो लोग अप्लाई नहीं किएंगे बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि अभी टेन परसेंट डिस्काउंट में चल रहा है। अभी मुझे अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रहा है, कहाँ पर दिखाई दे रहा है देखिए फिफ्टी थ्री टू फिफ्टी फोर ये आसपास का प्राइस में मुझे अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रहा है। ये आज फिफ्टी सिक्स तक आया था, लेकिन अभी तक फिफ्टी थ्री फिफ्टी फोर तक आया नहीं है। आप चाहे तो फिफ्टी सिक्स के आसपास भी खरीद सकते हैं, लेकिन fifty three fifty four is the best option. क्यों मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये, ये वाला लेवल है फिफ्टी थ्री फिफ्टी फोर, ये वाला लेवल है जहां पर एक अच्छा सा सपोर्ट मुझे दिखाई दे रहा है। आप अगर मंथली चार्ट देखेंगे, मंथली चार्ट में भी ये बहुत ही अच्छा सपोर्ट की तरह काम करेगा। मैं आपको दिखा देता हूँ मंथली चार्ट, जिससे आपको देखने में आसानी हो। देखिए हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कोशिश करेंगे ऊपर की नीचे तरफ खरीदने के लिए और ऊपर की तरफ बेचने के लिए। देखिए ये रहा फिफ्टी और ये रहा फिफ्टी थ्री फिफ्टी फोर, ये वाला जो ऑप्शन मुझे दिखाई दे रहा है, इधर अगर आप खरीदते हो फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री फिफ्टी four, बहुत ही अच्छा जगह है ये खरीदने में, क्योंकि ये एक सपोर्ट बनाकर ऊपर की तरफ निकल सकता है। जो लोग Sail के ऊपर ज़्यादा बुलिश है वो लोग ही सिर्फ खरीदे। क्यों देखिए अभी बजट का समय है, मैं पहले ही बताया था जनवरी से मेरा अगर वीडियो अगर आप देखेंगे तो मैं जनवरी से बता रहा हूँ, जनवरी फरवरी को मैं थोड़ा सा डिफेंसिव रहूंगा। आप सभी को पता चल रहा है मैं क्यों डिफेंसिव हूँ। देखिए निफ्टी बहुत नीचे जा रहा था, बहुत सारे स्टॉक्स नीचे आ गए थे, बंधन बैंक भी नीचे आ गया था। बंधन बैंक में मैंने वीडियो बना दिया, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप जाकर देख सकते हैं। लॉन्ग टर्म के लिए बंधन बैंक बहुत ही अच्छा है। बहुत सारे स्टॉक में मौका मिलेगा ऊपर की तरफ नीचे की तरफ खरीद कर ऊपर की तरफ बेचने का, इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा डिफेंसिव हो रहा था। अभी अगर आप चाहते हैं तो Sail में बुलिश है तो आप बाइंग कर सकते हैं। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, आप बाइंग कर सकते हैं। Fifty two fifty three is the good level. इधर अगर आप बाइंग करेंगे तो फ्यूचर में ये और भी ऊपर तक जा सकता है। सिर्फ और सिर्फ अगर आप बुलिश है तो ही Sail में बाइंग करें। अगर आपको ये कंपनी पसंद नहीं आता है तो लॉन्ग टर्म के लिए कभी मत लेना। देखिए जो कंपनी आपको पसंद आता है सिर्फ उसी कंपनी को लॉन्ग टर्म के लिए लिया जा सकता है। आप शॉर्ट टर्म के लिए कोशिश कर सकते हैं फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए मैं बताना चाहता हूँ, लॉन्ग टर्म के लिए जो कंपनी आपको पसंद है, जो कंपनी का बिजनेस मॉडल आपको पता है, वही कंपनी सिर्फ लॉन्ग टर्म के लिए। देखिए कोई भी रेपुटेड कंपनी हो, आपको बिजनेस मॉडल अगर पता है तो इसमें लॉन्ग टर्म में अगर लेंगे तो बहुत ही अच्छा फायदा होगा आपको। मैं आपको व्यूज थोड़ा सा दिखा देता हूँ। आरएसआई देखेंगे तो आरएसआई मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। देखिए थर्टी सेवन में चल रहा है आरएसआई, थर्टी सेवन में चल रहा है आरएसआई। ये अगर फिफ्टी तक आता है तो करीब करीब इसका आरएसआई थर्टी के आसपास आ जाएगा और हम लोग बाइंग करने के लिए बहुत ही अच्छा मौका मिलेगा। Fifty two fifty three is the best buying level, मैं फिर से बता रहा हूँ। और एक बात, क्वांटिटी कम करके बाइंग करना। क्वांटिटी देखिए बहुत सारे लोगों को ऐसा मानना है ये बहुत ही छोटा शेयर है, फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री rupees में मिल रहा है तो ह्यूज क्वांटिटी हम लोग बाइंग करेंगे, लेकिन क्वांटिटी उतना ही बाइंग करना चाहिए जिसका जिसका लॉस आप ले पाएंगे। वैसे क्वांटिटी मत बाइंग करिए जिसका लॉस आप नहीं ले पाएंगे। अभी अगर आप जाकर हज़ार क्वांटिटी बाइंग करते हैं तो आपका हो जाता है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। अगर आप नहीं ले पाते हैं तो मत बाइंग करिए, आप दस खरीदिए, सौ खरीदिए, आप हज़ार क्यों खरीदने जाएंगे? अगर आप ले पाते हैं, आपका कैपेसिटी है तो हज़ार ज़रूर खरीदिए, क्योंकि ये शेयर ऊपर की तरफ जा सकता है। और मैं जो दिखा देख पा रहा हूँ, जो मुझे एनालिसिस दिखाई दे रहा है, फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री में ये एक सपोर्ट लेकर ऊपर की तरफ राउंड बैक जरूर होगा। देखिए अगर ये राउंड बैक पूरी तरह भी नहीं होता लेकिन एक पुल बैक तो ज़रूर आएगा और उसी में हम लोग अच्छे से प्रॉफिट कमा पाएंगे। करीब करीब एट टू टेन परसेंट हम लोग को प्रॉफिट मिल सकता है अगर हम लोग फिफ्टी टू फिफ्टी थ्री में खरीदिए। अगर देखिए अभी बजट का समय है इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है, इसलिए मैं क्वांटिटी कम करने के लिए बोल रहा हूँ। अगर कोई और मौका होता तो मैं क्वांटिटी भी ज़्यादा करने के लिए बोलता और मैं सेल के ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा बुलिश हूँ अभी के लिए। पिछले बार ये पैटर्न दिखाकर नीचे की तरफ आ रहा था इसलिए मैं बुलिश नहीं था, मैं बियरिश था। अभी मैं थोड़ा सा बुलिश हूँ सेल के लिए क्योंकि ये ऊपर तक जा सकता है और ये बहुत नीचे आ चुका है, हम लोग को अच्छा मौका देकर जाएगा। देखिए छोटा सा ये एनालिसिस, छोटा सा वीडियो आपको कैसे लगा, वीडियो पसंद है लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजा कर रखिए और लोगों के साथ जरूर शेयर करें। इस एनालिसिस से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो आप बेझिझक कमेंट करके पूछ सकते हैं, हर एक सवाल का उत्तर मिलेगा। और अगर इस चैनल को पसंद करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बजा दीजिए और इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें।